अगर आप ट्वेल्थ पास हो और आपको कंप्यूटर की नॉलेज है तो आप aadhaar mitra बन सकते हो और महीने के 20 से पच्चीस हज़ार रुपये कमा सकते हो। इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट डिटेल बताऊंगा किस तरीके से आपको aadhaar mitra बनने के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। वीडियो को पूरा देखने के बाद अगर आपको कुछ भी डाउट रहता है प्लीज़ comment कर देना, नहीं तो मुझे Instagram पर मैसेज कर देना, आपकी हेल्प ज़रूर की जाएगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। aadhaar mitra बनने के लिए आपको सबसे पहले आना होगा इस पेज पर। इस पेज का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यहाँ पर आने के बाद आपको सिंपली अप्लाई हेयर इधर क्लिक करना है। aadhaar सुपरवाइजर के नीचे देखिए लिखा हुआ है अप्लाई हेयर, आपको सिंपली इसी पे क्लिक करना है। इसके बाद ये वाला पेज खुलेगा, यहाँ पर आपको एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने ये वाला पेज खुलेगा, यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी और अपना मोबाइल नंबर डालना होगा और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। इसके बाद ओटीपी डाल के आपको सिंपली वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने ये वाला पेज खुलेगा, यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर और आपकी जो ईमेल आईडी वो ऑटोमेटिक आ जाएगी जो आपने पहले डाली थी। इसके बाद आपको नीचे अपनी पर्सनल डिटेल डालनी पड़ेगी। जो भी डिटेल आप डालोगे वो आप अपने aadhaar कार्ड से देखकर ही डालेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको एज ए प्रूफ के रूप में, एज ए आईडी प्रूफ के रूप में डॉक्यूमेंट दिखाने पड़ते हैं, डॉक्यूमेंट लगाने पड़ते हैं, तो वो मैच होना चाहिए। ऐसा ना हो कि आपने जल्दीबाजी में कुछ भर दिया हो तो वो गलत हो जाएगा। आप देखकर तसल्ली से एक एक अक्षर देख कर डालें, जहाँ पर स्पेस है वहाँ स्पेस लगाएं, जहाँ पर सरनेम है वहाँ सरनेम लगाएं, ठीक है। सब कुछ आप यहाँ पर डाल देना सिंपली, सब कुछ बहुत आसान है, ज़्यादा कुछ बताने की जरूरत नहीं है आपको। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पर अपना करंट एड्रेस डालना पड़ेगा जो कि आपके aadhaar कार्ड में लिखा हुआ है। नीचे आपको अपना परमानेंट एड्रेस डालना पड़ेगा। अगर आपका करंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप यहाँ पर सिंपली इधर क्लिक कर दोगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन डालनी पड़ेगी। जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि aadhaar mitra बनने के लिए आपके पास कम से कम ट्वेल्थ होने चाहिए, बारहवीं पास आप होने चाहिए, तो वो आप, आप यहाँ पर डाल देना अपने हिसाब से, ठीक है। अगर आप बारहवीं पास है या उससे भी ऊपर हो तो वो सेलेक्ट करके आप अपनी डिटेल यहाँ पर डाल सकते हो। जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पर ट्वेल्थ पास हूँ, ठीक है, तो मैं सिंपली यहाँ पर अपना ये कर दूंगा, ठीक है। इसके बाद पूछा जा रहा है क्या हमें पहले कोई एक्सपीरियंस है काम का, तो उसके हिसाब से देख लेना आप। अगर आपने पहले कभी काम किया है कंप्यूटर पे फॉर्म वगैरह भरने का तो आप यहाँ पर अपना जो एक्सपीरियंस है वो येस लिख सकते हो। अगर आपने कभी काम नहीं किया इस तरीके का तो आप नो पे सिंपली क्लिक कर देना। बट मैं दोस्तों यहाँ पर आपको ये बोलूँगा कि आप येस पे क्लिक करें, क्योंकि जिसको काम आता होगा उसको चांस पहले मिलता है। तो आप देख लेना, अगर आपको कंप्यूटर चलाना आता है, बेसिक काम होता है, तो आप यहाँ पर येस पे क्लिक कर देना, ठीक है। उसके बाद अपना जो एक्सपीरियंस है वो डाल देना, किस कंपनी में काम किया है, किस जगह पे काम किया है वो डाल देना। इसके बाद अपना डेज़ है, मतलब कितने दिनों में जॉब छोड़ दोगे वो आप यहाँ पर डाल देना अपने हिसाब से, ठीक है। इसके बाद फर्स्ट जॉब लोकेशन, यानी कि आप कहाँ पर काम करना चाहते हो। अगर आप aadhaar mitra बन जाते हो, आपको सेलेक्ट कर लिया जाता है, तो आपको यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट करना पड़ेगा कि भाई आप किस स्टेट में यहाँ पर काम करना चाहते हो, ठीक है। अपना स्टेट, अपना डिस्ट्रिक्ट डाल देना। इसके बाद सेकंड लोकेशन डाल देना कि अगर यहाँ पर सिलेक्शन ना हो तो यहाँ पे कर लेंगे, ठीक है। इस तरीके से आपको यहाँ पर अपने जो लोकेशन है वो डालनी पड़ेगी कि कहाँ कहाँ पर आप काम कर सकते हो aadhaar mitra बनने के बाद, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर आपको काम दिया जाएगा, aadhaar mitra आप बनोगे तो यहाँ पर आपको अगर सेलेक्ट किया जाएगा तो आपको काम दिया जाएगा और आपको 20 से पच्चीस हज़ार रुपये आराम से मिल जाएंगे, कोई टेंशन की बात नहीं है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना जो aadhaar सुपरवाइजर सर्टिफिकेट है वो अपलोड करना पड़ेगा। अब ये क्या होता है इसके बारे में मैंने कंप्लीट वीडियो बना रखी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका भी लिंक मिल जाएगा। ये सर्टिफिकेट आपको कहाँ से मिलेगा, aadhaar सुपरवाइजर सर्टिफिकेट। ये सर्टिफिकेट कंपलसरी है, देखिए यहाँ पर स्टार लिखा हुआ है, इसका मतलब ये सर्टिफिकेट आपको कंपलसरी होता है। सर्टिफिकेट का नंबर आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा। इसके बाद सर्टिफिकेट अपलोड यहाँ पर कर देना है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि सर्टिफिकेट किस तरीके से दिखता है। अभी एक मिनट रुको। तो ये सर्टिफिकेट होता है aadhaar ऑपरेटर एंड सुपरवाइजर का। ये सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। सर्टिफिकेट कैसे मिलता है इसका कंप्लीट वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वो आप यहाँ पर देख लेना किस तरीके से सर्टिफिकेट होता है, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, अपना एक रिज्यूम आपको यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा। अपना रिज्यूम बना लेना, उसको यहाँ पर आप अपलोड कर देना। इसके बाद यहाँ पर टिक करना है और रजिस्टर पर क्लिक करना है। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा गया है कि हमारा जो रजिस्ट्रेशन था वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है और अब हमें टीम के द्वारा, जो इनकी टीम है aadhaar mitra की टीम है, वो हमसे कांटेक्ट करेगी। अब हमें वेट करना पड़ेगा। इसके बाद आपका सारा काम हो गया ख़त्म। दोस्तों यही था पूरा प्रोसेस aadhaar mitra registration का। इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना, कोई भी डॉक्यूमेंट आपको कहीं पर भेजने की ज़रूरत नहीं है, पूरा काम हो गया ख़त्म। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको पूरे प्रोसेस में कुछ भी समझ नहीं आया तो प्लीज़ comment कर देना और वीडियो को लाइक करके जरूर जाना। Thank you very much.